हेलो फ्रेंड्स आई वेलकम आल अफ यू टो बायोजी बूस्टर और दोस्तों ये जो वीडियो है ये 11th class students के लिए 11th class biology का ये वीडियो है 11th class biology हम लोग कर रहे हैं और 11th class biology में इस वीडियो से हम लोग शुरू कर रहे हैं chapter 9 ठीक है chapter number 9 that is biomolecule chapter number 9 unit 3 में 5 units है आपके 11th biology में उसमें जो 3rd unit है cell वाला unit उस पर 2nd chapter है ठीक है तो 8 chapter जो है 3rd unit पर 1st वो है cell the basic unit of life और उसके बाद जो 2nd chapter है sequence में गर देखे हम तो chapter number 9 जो है वो है biomolecules ठीक है तो इस chapter से हम शुरू कर रहे है biomolecules खेर इतना sequence में attention ना लें क्योंकि जो अलग state board के जो student रहता है उनके हो सकता है यह sequence ना हो ठीक है और उनके हो सकता है कि यह chapter 9 नमर पे ना आके 12th class में आ रहा हो या 11th class में किसी और नमर पे chapter आ रहा हो तो उससे कोई फर्क नहीं बढ़ता main concept है concept same रहेंगे science change नहीं होगा state के साब से ठीक है या ICAC board या ICAC board के साब से वो तो सेम ही रहेंगा biology ठीक है clear ही बात तो chapter 9 है biomolecules 11th class biology chapter 9 that is biomolecules ठीक है अब इस biomolecules chapter को शुरू करने से पहले एक बात में आपको कहना चाहूंगा कि यह chapter important है यह तरीके से backbone है molecular biology आप पढ़ेंगे अगर जीवन में आगे तो उस बाइसिक चीजें नहीं पते हैं इसमें कि protein क्या हुता है आरेने क्या होता है DNA क्या होता है इंका structure क्या होता है कौन से bonding होती है नियाने के भीच में है । इसमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है यह बात यह चैप्टर आपके अगर 11 12 क्लास के साब से बात करूं तो आपके केमिस्ट्री में भी आता है कई जगह पर 11 क्लास में केमिस्ट्री में आता है कई जगह आप पढ़ लेंगे तो आपके दोनों जगह फायदा हो जाएगा ठीक है और अच्छा कि जैसे पहले उन्होंने क्या दिया हुआ है पहले इसके बाद बीच में यह टॉपिक आगा और उसके बाद इस तरीके से उल्टा-पूल्टा थोड़ा सीक्वेंस है तो वह समझने में मेरे साब से दिक्कत आएगी तो मैंने क्या हुआ है इसको सिस्टमेटिक वे में अरे यह सब आप तब पढ़ेंगे जब आपको नुक्लोटाइड बता होगा यह नुक्लोसाइड बता होगा ठीक है तो मैंने बिल्कुल सीक्वेंस में रेंज किया है एक बार इसको पूरा अगर ढंग से आप समझ लेता है इस चैप्टर को तो यह बहुत जादा है आपके सबसे पहले इंट्रोड़क्शन देखेंगे कि बायो मॉल कूलिकूल में होता ज है इसके बाद मेटा बॉलाकूलीडस कुया होता है सभसेपहली बाद also-cyjे डो इसके बाद Carbohydrate Carbohydrate 5 major component जो है nutrition के उसमें से एक है Carbohydrate protein fat vitamin और minerals ठीक है तो Carbohydrate क्या होता है क्या करता है body में कहां store होता है किस form में store होता है conversion कैसे हो सकता है metabolism क्या होता है metabolism क्या होता है इस सारी बाते इसमें detail में आएंगे इसके बाद fat हम खाता है घी, ओयल, तो यह क्या है, कैसे convert होता है बोड़ी में, क्या fat from store होता है, fat हमारी बोड़ी में यह नहीं होता है, ठीक है, यह सारी बाते है, saturated fat क्या होता है, unsaturated fat क्या होता है, यह सारी बाते हैं इसमें आएंगी, ठीक है, protein important है, protein हमारी बोड़ी में store होता है, कि नहीं होता है, इसके बाद amino acid क्या होता है इसके बाद polysacride क्या होता है इसके बाद structure of protein क्या है ठीक है अच्छा यह polysacride नहीं है एक थोड़ा से यहाँ पे मैं इसको change करता हूँ polysacride तो carbohydrate में ही आ जाएगा ठीक है यह मैंने गलती से लिख दिया होगा polysacride नहीं है यह polypeptide होगा दोस्तों ठीक है देखो poly मतलब होता है बहुत सारा carbohydrate मतलब carbohydrate ठीक है sugar तो यह carbohydrate में आएगा polysacride सही था हो भी लेकिन वह आएगा इसमें polypeptide peptide मतलब proteins की unit ठीक है बहुत सारे peptide मिलके polypeptide मिलके protein बनता है तो polypeptide आएगा protein में तो यह हैं आपके protein में six topic जो है वो nucleic acid है important है nucleic acid क्या होता है DNA, RNA, nucleic acid होता है यह कैसे होता है nucleotide क्या होता है nucleoside क्या होता है कौन से bonding होती है phosphate group क्या होता है sugar क्या होता है base क्या होता है adenine, guine, thiamine, cytosine क्या होता है सब इस chapter में आने वाले हैं ठीक है इसके बाद composition of DNA क्या structure of DNA क्या composition of DNA किस तरीके से बना हुआ है क्या structure है DNA का double helical structure of DNA जो Watson Creek ने दिया था वो क्या था कब दिया था क्या उसके फायदे हुए हमें ठीक है यह इस chapter में हम पढ़ने वाले हैं इस topic में seven जो है वो है nature of bonding linking nature of bonds linking monomers इन पोलीमर पोलीमर जो होता है उसमें क्या bonds के linking है anxiety के हिसाब से यह topic है विल्कुल same to same ऐसे लिख दिया है मैंने तो यह इसमें हम सारी चीज़े बढ़ेंगे इसके बाद eight जो है dynamic state of body constituents क्या है concept of metabolism metabolism क्या होता है जब हम कुछ खाते हैं तो कैसे पच्टा है ठीक है यह जब हम वरत रखते हैं तो हमारे body की energy कैसे again use होती है इस सारी बाते metabolism में आती है और इसको डिटेल में हम biochemical reactions के साथ समझेंगे ठीक है metabolic basis for living living के metabolic basis क्या है क्या importance है क्या क्या चीज़े होनी चाहिए living होने के लिए ठीक है the living state क्या होता है actual में वो पड़ेंगे उसके बाद enzymes most important topic है enzyme chemical reactions क्या होता है enzymes क्या होता है अक्टिवेशन energy क्या होती है chemical reactions क्या होता है अगर हम अपने बॉड़ी की बात करें तो कहते हैं 30 साल में भी खाना पज्जा तो बहुत बड़ी बात होगी ठीक है लेकिन एंजाइम के सायता से फिर बहुत डीटेल वाली बात होगी इंसे आटी में जितना है उतना तो पढ़ेंगे थोड़ा सा और लेबल उपर रखेंगे ठीक है उसके बाद फैक्टरस अफेक्टिंग एंजाइम एक्टिविटी के कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं क्या हाई टेंपरिचर में प्रोटीन से बंदे राते हैं कुछ उन्से नहीं सारे हैं तो इसे कहीं सारे है उनके पढ़नाया में उसके बाद कोफेक्टर क्या होते है इसको पढ़ेंगे ये बहुत important है ठीक है तो ये पूरा इस तरीके से सिस्टम से हम चलने वाले हैं एक बार इसका screenshot आप ले लीजे ताकि आपको सहूल यह तो आगे पढ़ने में ठीक है clear ही बात तो दोस्तों first topic से start करता है पहला topic है introduction सबसे पहले इसका introduction एक बार समझता है उसके बाद धर दर आगे topics बढ़ are called biomolecules मैंने बिल्कुल सिंपल रखा है क्या है यह molecules that are essential to one or more biological process are called biomolecules अब आप कहेंगे कि सर molecules जो essential हो molecules molecules तो chemistry में भी होता है लेकिन यहां पे ध्यान देने वाली बात है biological processes तो कौन से molecules से मतलब है अपन को biological processes में जो काम आ रहे हैं ठीक है ऐसे molecules जो essential है एक या एक से ज़्याद होने में या उसमें involved है यह वह कहलाता है बायो molecules सिंपल सी बात है ठीक है clear यह बात अब देखिए example जैसे अब इसमें दो टाइप है macromolecules भी हो सकता है और macromolecules भी हो सकता है macro मतलब बड़ा micro मतलब छोटा ठीक है macromolecules कैसे जैसे एक जैमपल है protein carbohydrate लिपिड यह किस टाइप के लिपिड क्या होता है लिपिड फैट ही होता है हिंदी में कहता है वसा मतलब फैट का एक फॉर्म होता है लिपिड ठीक है carbohydrate पता ही है आपको और protein आपको पता ही है ठीक है तो यह सब macromolecules होते हैं दोस्तों यह बड़े molecules है बड़े कैसे बड़े मतलब size wise बड़े अगर आप इनको देखेंगे तो इनका molecular जो size है molecule का size है वो जादा है अब इस से बात है इसके बाद micro molecule जो size में छोटे हैं जैसे primary metabolites आगे पड़ेंगे हैं metabolites में और natural products यह सब micro molecules है ठीक है तो biomolecules क्या होता है उसमें biomolecules दो टाइप के होता है micro molecule और macromolecule with examples आपको पता है ठीक है इसके बाद there are essentially in many biological processes like cell division metabolism यह बहुत सारे processes में involved है पूरी के पूरी body ही एक तरीके से कहें तो इन पर dependent है सबसे पहला जैसे के example अलग-लग biological processes में involved है जैसे के cell division में cell जब divide होता है तो उसमें time macromolecules का role रहता है metabolism metabolism मतलब एक तरीक से जो भी living reactions body के अंदर हो रही है जितनी भी उन में macromolecules या कहूं biomolecules का role है many elements are found in our body और earth crust देखो कहीं सारे elements होता है elements क्या होता है जैसे oxygen हो गया iron हो गया सारे elements ही है ठीक है तो बहुत सारे elements जो हैं वो हमारे body में पाए जाता है जो कि earth crust में होता है ठीक है कहा होता है elements पेड में elements होता है आप कहेंगे होता है लेकिन वो किस से लिए जमीन से लिए है तो हमारे जो धरती है उसको प्रणाम करें क्योंकि सबकुछ धरती में ही है दोस्तों ठीक है सबकुछ अर्थ में ही है अब इस earth से ही plant के थूर वो उपर आता है और plant से फि अब भिंडी को खालिया, किसी ने, मानलो खालिया, डियर ने खालिया, डियर को खालिया, टाइगर ने, तो टाइगर के पास भी क्या पहुंच गया, आइरन पहुंच गया, अब टाइगर मर गया, मर गया, तो सॉयल में मिल गया, मिट्टी में मिल गया पूरा टाइगर, उसक पूरा तो नहीं लेकिन कुछ पर्सेंटेज ऑफ आइरन वापस से सॉयल में मिक्स हो गया ठीक और इस तरीके से चलती ही रहती है ठीक है तो एलिमेंट्स जो हमारे अर्थ पे हैं वो हमारे बॉड़ी में भी कही नहीं मौजूद होते हैं इसलिए मैं पहले भी कहता हूं आप तरीके से घर वालों पे ठीक है लेकिन एक्च्वल में जब आप बाहर जाएंगे और आपको खाने के इंपोर्टेंस पता पड़ेगी क्योंकि वहां खाना आपको टेस्टी नहीं मिलेगा हॉस्टल्स वगयर हमें ठीक है तो इसलिए डिफरेंट टाइप के जो फूड होते हैं वह खाएं आप क्यों खाएं सिर्फ इसलिए नहीं की टेस्ट अच्छा है और वह घर का खाना बहुत शुद्ध तरीके से बनाया जाता है बलकि इसलिए भी क्योंकि उसमें अलग-अलग टाइप के अलिमेंट्स हैं मदर कभी लौकी की सबजी बनाती हैं कभी तोरी की स बच्छे जो होते हैं तो उनको खाना नहीं मिलता है तो एक हाइप का मिलता है जैसे की डाल चांवल डाल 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 यरगुलर वेसे सब ना हो इसलिए सारे अपकी बॉड़ी में होने चाहिए अब दो यहां पर समझने वाली बात यह कि मैंने अर्फ क्रस्ट हमारी बोडी में बहुत सारे लिविंग टिशू बहुत कमाल की लाइन है यह देखो जो भी अलिमेंट अर्थ क्रस्ट में हैं मतलब धरती के अंदर हैं वो सारे अलिमेंट हमारी बॉडी में भी हैं क्याते हैं हम उन्हें अलिमेंट से बने हैं दोस्तों थेक हैं तो वह इंपोर्टन्ट है तो यह ध्यान रखना है इस उसको कि जो भी अर्थ क्रस्ट मैं हो वह वा मारी बाड़ी में भी मौजूद हैं यह अब देखो यहाँ पर हमारे बॉडी में भी इसमें एक टेबल भी आपके NCRT में उसमें कॉम्पोजिशन दिया हुआ है कि जैसे कार्बन है या हीड्रोजन है नेट्रोजन है वह हमारी बॉड़ी में कितना परसेंटेज है एक बार उस टेबल को देख लेना बहुत ज़्यादा ऐसे परिशान हो नहीं है उसको में है और उनका परसेंटेज अलग परसेंटेज में है और हमारी बॉड़ी में वह अलग मात्रा में लेकिन डीप स्टडी ने रिवेल किया है कि कार्बन और हाइड्रोजन जो होता है वह लिविंग में जादा है एस कंपार तो अर्थ करस्ट यहीं यह स्टेटमेंट का मतल अच्छा यह क्या कह रहा है कि अर्थ करस्ट में भी अलिमेंट्स हैं हुमारी बॉड़ी में कार्बन और हाइड्रोजन जो है वह अलगें में Sulfur भी है. हमारी बदी में Carbon Hydrogen भी है, Earthdrush में Carbon Hydrogen भी है ठीक है? लेकिन हमारी बडी में जो Sulfur है वो कम मात्रा में है ठीक है? As compared to carbon hydrogen से. Carbon Hydrogen हमारी बॉड़ी में जड़ा मात्रा में है. तो comparison दूसरे elements के साथ हमारी बॉड़ी में जो मौझूद है से comparison earth crust के साथ नहीं है ध्यान देना सीज को ठीक है समझ पाई से आप तो ये चीजे हैं इंट्रोडक्शन बिल्कुल बेसिक सी चीजे मैंने बताइए बिल्कुल इंट्रोडक्शन एक बेसिक वीडियो है ये इसके बाद जैसे से वीडियो बढ़ते जागा एक टॉपिक हम ले इसे में चलता हूँ लेकिन इस चैप्टर को जब मैंने एंसे आटी में देखा तो मुझे थोड़ा सा ये सिक्वेंस में अरेंजमेंट नहीं लगा ठीक है तो इसलिए मैंने इसको आपनी साब से अरेंज किया है बाकि चीज वही है ठीक है तो इसको आप ऐसे पढ़ना और कोई अगर डाउट है आपको तो कमेंट बॉक्स में जरू बताएगा डाउट ठीक है चलिए थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग इस वीडियो लव यू अल